Algebra में आज हम दो चीजों के बारे में बात करेंगे, दो लॉजिक के बारे में बात करेंगे जो बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। अगर कभी भी आपको if x plus one by x is equal to two दिया रहे, इसका मतलब ही हो गया कि x का वैल्यू क्या है, वन है। तभी तो देखिए यहां पर one plus one by one तो वन, तब टू हुआ, यानी x का वैल्यू कितना हुआ, वन हुआ। अरे वन का पावर कुछ भी हो वन ही होगा ना, तो वन का पावर कुछ भी हो तो यहां पर वन हो गया, प्लस यहां पर भी x का पावर कुछ भी हो तो भाई वन का पावर समथिंग हो रहा है तो वन ही होगा, तो वन प्लस वन इसका आंसर क्या होगा, टू देखकर ही। लेकिन क्या दिया रहना चाहिए आपको, x plus one by x is equal to two दिया रहना चाहिए, टू से ज्यादा नहीं। अब मान लीजिए इस तरह से दे दिया तो घबराने का बात थोड़ा ना कि अरे भाई इतना बड़ा पावर दे दिया हम क्या करेंगे, कुछ नहीं करना है। यहां पर आपको क्या दिया हुआ है, टू, मतलब x का वैल्यू क्या हुआ, वन, वन का पावर कुछ भी होगा तो वन होगा, प्लस यहां पर भी वन होगा तो क्या हो गया, टू। लेकिन मान लीजिए अगर थोड़ा और बढ़ा दिया तब भी आपको घबराने का बात नहीं है, ये वन हुआ, ये वन हुआ, टू हुआ, और ये वन का पावर टू है तो वन हुआ, तो दो में से एक चला गया तो एक आंसर हो गया। देखने में बड़ा लग रहा है बट कितना आसान है ये आपने देखा। इसी तरह का एक कॉन्सेप्ट और भी है, अगर इंटू में दिया रहे x into y is equal to one, इसका मतलब x का वैल्यू भी वन है और y का भी वैल्यू भी क्या है, वन है, तो x का वैल्यू वन है तो अगर हम यहां पर वन बिठाएंगे तो भाई वन बाई टू हो गया, प्लस यहां वन बिठाएंगे तो वन बाई टू हुआ, वन बाई टू और वन बाई टू आधा आधा एक हो गया। सेम यहां पर अगर स्क्वायर रहेगा तो अभी आपने वहां पर देखा कि अगर वन का स्क्वायर कितना भी होगा तो वन होगा, y का स्क्वायर मतलब y is equal to one है, इसका स्क्वायर करेंगे तो वन होगा, तो one by two one by two तो वन ही होगा। वन का पावर अगर क्यूब होगा तब भी वन होगा, y is equal to one इसका क्यूब किए फिर भी वन हो गया, तो ये one by two one by two तो वन हुआ। अगर इसको लेके अगर आपको इस तरह से कोई खतरनाक सवाल दे दिया तो डरने का बात नहीं है। देखिए x is equal to ये दिया हुआ है, भाई इससे हमारा कोई मतलब नहीं है क्योंकि हम इसको लेके बनाएंगे। यहां तो हमको दे दिया ना x और y is equal to one, तो हम समझ गए x का वैल्यू वन है और y का भी वैल्यू वन है, तभी तो भाई इंटू करेंगे वन इंटू वन तो वन आएगा। तो अब यहां पर हम x का वैल्यू वन बिठाएं, y का वैल्यू वन बिठाएं, तो one by two one by two, तो आंसर क्या हो गया, वन। तो ये दो कॉन्सेप्ट आप हमेशा याद रखेंगे, बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट है। अगर when x into y is equal to अगर वन दे दिया तो किसी भी तरह का सवाल को आप चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आपको X plus one by x is equal to two दे दिया तो आप हमेशा सोचेंगे कि x का वैल्यू क्या हो गया, वन हो गया। तो इस तरह से भी आप इस टाइप के सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। तो दो टाइप का सवाल देखिए, आपको मैंने दो लॉजिक तुरंत बता दिए दो मिनट के वीडियो में। तो अगर आप इसी तरह के वीडियो को देखना चाहते हैं तो no doubt Mathur sir competition classes को अभी सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। साथ ही साथ प्ले लिस्ट में जाके देखिए आपके लिए मैंने क्या-क्या बना के डाला है वहां पर, तब आपको पता चलेगा कि माथुर सर COMPETITION CLASSES क्यों बेस्ट क्लासेस है।